गुड बॉर्णिंग टियर चिल्रेन वेल्कम टू यॉर हिंदी क्लास आईए आज हम जावर्ग का आखरी व्यंजन यहां पढ़ेंगे बच्चों क्या आप जानते हैं यहां से कोई शब शुरू नहीं होता है आईए चित्र में दिये गए एरो की निशान के हिसाब से यहां लिखना सीखते हैं बच्चों फर्स्ट एरो कर्फ सेकिंड एरो छोटी से स्लिपिंग लाइन मिडल से थर्ड एरो स्टैंडिंग लाइन फोर्थ एरो उपर गाली लाइन में स्लिपिंग लाइन बन गया यहाँ आईए बच्चो आज हम चावर्ग का आखरी वियंजन यहाँ लिखना सिकते हैं यहाँ लिखने के लिए हम सेकंड लाइन से फोर्थ लाइन तक एक स्टांडिंग लाइन बनाएंगे फिर मेडल वाली लाइन से एक छोटी से स्लिपिंग लाइन बनाएंगे फिर एक कर्व बनाएंगे जो टू और त्री लाइन के पीछ में होगा फिर स्लिपिंग लाइन बन गया यहाँ एक बार फिर देखते हैं बच्चो second line से fourth line तक एक standing line बनाएंगे one two three three line में एक छूट इसे sleeping line बनाएंगे अब इस sleeping line को touch करते हुए curve बनाएंगे बच्चो ऐसी बन गया या sleeping line second line में बनाएंगे एक बार फिर देखते हैं second, third, fourth line में एक standing line third line में middle से छूट इसे sleeping line second और third line के बीच से start करेंगे बच्चो यह देखें sleeping line को touch करते हुए curve इस तरह से बनाएंगे और second line में एक sleeping line बन गया है ना बहुत ही असान आप भी try कीजे चावर्ग का आगरी वियंजन या पढ़ने के बाद आज हमारा चावर्ग पूरा हुआ थैंक यू